सब्सक्राइब कर दो हमारे रिट्यूब चैनल जीपी एडवाइस और दबा दो इस बेल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए तो दोस्तो आज की वीडियो के अंदर में आपको जो भी इन्फर्मेशन देता हूँ वो पहले मैं कंफर्म करता हूँ उसके बाद में वीडियो बनाता हूँ तो दोस्तो बेना टाइम वेशचे वीडियो को श्टार्ट करते हैं तो गाई सबस्किर आपसिंग वीडियो को लेकर कोई बात नहीं बताईए उन्होंने अपनी सबसे कुछ भी किलियर नहीं किया है कि CBSC का passing criteria change हुआ है या नहीं हुआ बट जो CBSC की teacher है और जो बड़ी-बड़ी site है जो CBSC से related news देते हैं उनका यही कहना है कि CBSC ने passing criteria change कर दिया है क्योंकि दोस्तों मैंने teacher से पूछा था उनका भी यही कहना है कि CBSC ने passing criteria change कर दिया इस साल का और new passing criteria के अंडर आपको theory और practical दोनों में अलग-अलग pass होना है गाइज यह बात मैंने सिर्फ एक teacher से नहीं पूछी मैंने बहुत सारी teacher से पूछा और बहुत सारी website पर चेक है उन सब का यही कहना है कि passing criteria change हो गया है और अब आपको theory और practical दोनों मिला के pass नहीं होना अब आपको theory में अलग pass होना है और practical में अलग pass होना है अब बहुत से student बोलेगी सरी यह news fake भी हो सकती है website fake news भी तो डाल सकती है तो दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा यह news fake हो सकती है बट अगर यह news यह लुई तो आपको बहुत ज़्यदा loss हो सकता है गाईज लास्ट यह पासिंग कीटिरिया था बोर्ड एक्जाम के अंदर और CBSC ने क्लियरली बताया था कि student को theory और practical दोनों मिला के pass होना है बट गाईज इस साल CBSC ने नाइक को क्लियरली कुछ बताया है और नाइज स्कूल में कोई passing कीटिरिया को लेकर कोई भी guidance नहीं दी है मैंने passing कीटिरिया को लेकर bosser school के teacher से पूछा उन सभी का यही कहने कि passing कीटिरिया change हो गया है student को theory में अलग pass होना है और practical में अलग pass होना है देखो गाईज में भी passing कीटिरिया इस साल भी हो सकता है मैं ऐसा नहीं कहाई कि passing कीटिरिया नहीं है बर दोस्तों अगर passing कीटिरिया नहीं हुआ और आप में बहुत से student passing कीटिरिया पर पूरा depend होकर चले गए तो आप board exam के अंदर fail हो सकते हो आपका पूरा एक साल बरबाद हो सकता है और मैं नहीं चाहता कि आप छोटी सी कलती से पूरा अपना साल बरबाद कर दो या फिर आप फेल हो जाओ board exam के अंदर guys अगर passing कीटिरिया होगा तो आपको benefit है अगर नहीं होगा तो कोई loss भी नहीं है क्योंकि loss ऐसे नहीं है दोस्तो अगर passing कीटिरिया नहीं होगा तो आपको teacher खुद help करेगे पास होने में आपको grace marks मिलेगे और भी दूसरे कई सारे benefit मिलेगे अगर passing कीटिरिया नहीं होता तो और पासिंग किटेरिया होगा तो आपको वैसे ही बेनिफिट मिलेगा बड़ दोस्तों अभी मैं आपसी को एक ही बात बोलूँगा कि यही मान के चलो कि पासिंग किटेरिया नहीं है और आप बोर्ड एक्जाम की अच्छी जर्गेश प्रिपेशन करो गाइस मैंने CBSE के सारे सर्कुलर चेक कर दी है CBSE की पूरी वैबसेट मैंने चेक कर लिया है उधर कहीं भी CBSE ने 2020 का सर्कुलर नहीं अप्लोड किया पासिंग किटेर को लेकर इसलिए इस साल पासिंग किटेर है या नहीं है उसके रिगार्डिंग कोई भी पर्टिकुलर क्लियर नहीं है बट CBSE टीचर और बड़ी बड़ी नूज वैबसेट का कहना है कि पासिंग किटेर है चेंज हो गया है तो गाइस अभी एक और आप सभी यही मान के चलोगी पासिंग किटेर है चेंज हो गया है तो आप अच्छी तरीके से प्रिपेशन करो बोड एक्जाम को लेकर अगर पासिंग किटेर होगा तो आपको बहुत सारे बैनिफिट मिल जाएगे अगर नहीं होगा तो भी आपको बैनिफिट मिल जाएगे तो गाइस डी मोटिवेट मत हो तो अगर आप में से कोई स्टेट ऐसा है जिसको ये लग रहा है तो इस साल बोर एक्जाम पास होना मुसकील है तो दोस्तो मैं उस स्टेट को कहाना चाहूंगा कि पासिंग इटिएर हैं तो आपको इस साल पास होना और भी असान है क्योंकि टीचर अब आपके खुद हेल्प करेगा पास होने में इसलिए दोस्तो अब मोटिवेट हो जाओ और स्टडी बिल्कुल अच्छी तरीके से करो अगर आपको इस वीडियो के अंदर कोई भी कन्फ्यूजन है और आपको इस वीडियो को रिगार्डिंग कोई भी जाने को लाइफ जे करो